सभी का स्वागत है। आपके लिए मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ, भारतीय संविधान सभा का गठन, विशेषताएँ और आलोचना। B.Ed first year paper second. कुछ विद्यार्थी कह रहे थे कि सर एक बार भारतीय संविधान वाला क्वेश्चन करा दे, तो मैं आप लोगों के लिए वही क्वेश्चन लेकर आया हूँ। कोई भी देश लिखित कानूनों के अभाव में अस्तित्व में नहीं रह सकता। किसी भी देश को चलाने के लिए उसके जो कानून हैं, उसके जो नियम हैं, वो लिखित में होने चाहिए और इनके अभाव में उस देश का अस्तित्व संभव नहीं है। अधिकतम देश अगर विश्व के अंदर अगर हम देखें तो अधिकतम देशों के संविधान लिखित हैं और निर्माण संविधान सभाओं के द्वारा किया जाता है। तो ज़्यादातर जो देश हैं, अधिकतम देश हैं, उनका जो संविधान है वो लिखित है। इंग्लैंड का संविधान विश्व के सभी संविधानों की जननी माना गया है। भारत के संविधान का निर्माण एवं संविधान सभा अगर बात की जाए तो भारत का जो संविधान का निर्माण है एक संविधान सभा के द्वारा गठित किया गया, जो लिखित है। भारत का जो संविधान है वो लिखित है और भारत की संविधान सभा में प्रसिद्ध वकील, विधि विशेषज्ञ, राजनेता सदस्य के रूप में शामिल थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष थे और अन्य जो व्यक्ति थे उनमें जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अब्दुल कलाम, G B Pant, doctor B R Ambedkar, J B Kripalani आदि गणमान्य व्यक्तियों का नाम आता है। संविधान के निर्माण में समिति के अध्यक्ष, संविधान के निर्माण में समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अहम भूमिका रही है। प्रारूप समिति ने जो रिपोर्ट प्रस्तुत की थी वो 15 नवंबर 1948 को किया, जिस पर विचार विमर्श करके 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास नाइनटीन फोर्टी नाइन को स्वीकार कर लिया गया। इसमें कुल समय दो वर्ष 11 महीने और 18 दिन लगा और 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू कर दिया गया। प्रारूप समिति में संविधान सभा के लिए जो प्रारूप समिति का गठन किया गया था उसका अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे और अन्य छह सदस्य थे। उन छह सदस्यों का नाम है गोपाल स्वामी अयंगर, Krishna Swami Ayyar, K M Munshi, B L Mittal, Syed Mohammad Tullah और टी टी कृष्णामाचारी। इस संविधान सभा के लिए छियालीस लाख रुपए का खर्चा आया। ठीक है, तो ये आप इंट्रोडक्शन के अंदर क्वेश्चन में लिख सकते हो। उसके बाद इसकी जो विशेषताएं हैं, भारतीय लोग संवैधानिक सत्ता का स्रोत, यानी Indian people are the source of constitutional authority. भारतीय यानी जो भारत भारत के लोग हैं, भारत का जो संविधान है वो भारतीयों के द्वारा लिखा गया है और भारतीयों के लिए लिखा गया है। तो सत्ता का जो स्रोत है वो कौन है? भारत के लोग। भारत एक प्रभुसत्ता संपन्न राज्य है, यानी India is a sovereign state, sovereign state. Bharat एक प्रभुसत्ता संपन्न राज्य है, यानी बिना किसी दबाव स्वतंत्र, हर व्यक्ति बिना किसी दबाव के स्वतंत्र रूप से राज्य के अंदर रह सकता है। भारत एक समाजवादी राज्य है, India as a socialist state. बयालीसवें संशोधन में 1972 के अंदर समाजवादी जो शब्द है राज्य वो जोड़ दिया गया। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। बयालीसवां जो संशोधन हुआ था 1972 के अंदर, उसमें भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में रखा गया, क्योंकि भारत के अंदर विभिन्न धर्मों के लोग रहते हैं और कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को बिना किसी दबाव के ग्रहण कर सकता है, स्वीकार कर सकता है। भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है, India as a democratic state. Bharat एक गण राज्य है, इंडिया एज ए गण, इंडिया एज ए रिपब्लिक। तो ये सब क्या है कि भारत के अंदर जो लोगों का शासन है, लोगों के द्वारा है। अगर कोई राजा, राजा मीन्स कोई नेता अगर लोगों को पसंद नहीं होता तो पाँच साल के बाद डेमोक्रेसी के ज़रिए, लोकतांत्रिक के ज़रिए वो उसको हटा भी सकते हैं। उसके बाद न्याय, न्याय सभी के लिए समान, अमीर गरीब, जाति पाति, बिना किसी भेदभाव के। वो सामाजिक भी हो सकता है, सोशल, आर्थिक भी हो सकता है, इकोनॉमिक और राजनीतिक भी हो सकता है, पॉलिटिकल। स्वतंत्रता, लिबर्टी, इस पॉइंट को आप समझ ही रहे होंगे कि हम देश के किसी भी कोने के अंदर जा सकते हैं, आ सकते हैं, किसी भी धर्म को अपना सकते हैं, बिना किसी भेदभाव के कोई भी एजुकेशन हम ग्रहण कर सकते हैं। तो स्वतंत्रता, समानता, भारतीय संविधान की एक विशेषता ये भी है कि लगभग सभी को समानता की दृष्टि से देखा गया है। भ्रातृत्व, फ्रेटर्निटी, व्यक्ति की गरिमा एवं सम्मान में विश्वास, belief in human dignity and respect. व्यक्ति की जो गरिमा है, व्यक्ति का जो सम्मान है, संविधान उसमें उस विश्वास रखता है। राष्ट्रीय एकता एवं अखंडता का संकल्प, determination of national unity and integrity. राष्ट्रीय एकता, हमारा जो राष्ट्र है वो विभिन्न धर्मों में बटा हुआ है, विभिन्न राज्यों में है और सभी फिर भी एक भारतीय झंडे का सम्मान करते हुए राष्ट्रीय एकता के सूत्र में बंधे होते हैं। उसके बाद इसमें हमारा नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है भारतीय संविधान की आलोचनात्मक व्याख्या। तो आलोचना के बारे में कुछ विद्वानों ने, कुछ लोगों ने भी बोला है कि भाई जो संविधान का निर्माण किया गया है उसके अंदर कुछ कमियां रह गई। क्या? मौलिकता का अभाव, लैक ऑफ ओरिजिनलिटी। सेकंड, प्रस्तावना न्याय संगत नहीं, प्रेम्बल इज नॉट जस्टिसेबल। तार्किकता का अभाव, लैक ऑफ रैशनलिटी। प्रस्तावना पुरानी पड़ चुकी है, प्रेम्बल हैज़ बिकम ऑब्सोलेट। संविधान एवं उसकी प्रस्तावना लोकतांत्रिक नहीं है, constitution and its preamble is not democratic. तो ये आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन था जो 16 मार्क्स का आपका पूछा जा सकता है। आशा करता हूँ आप लोगों के ये पॉइंट समझ में आ गए होंगे। ठीक है, ओके, थैंक यू.